बच्चों आपने अपने चारो तरफ कई तरह के जीव देखे होंगे इन में से कुछ जीव पानी में रहते हैं तो कुछ हवा में दिखाई पड़ते हैं कुछ स्थल में रहते हैं तो कुछ पेडों पर रहते हैं जैसे, ये देखो, कितनी सारी मचलियां हमें पानी में दिखाई दे रही हैं, बदक पी है, और वो किनारे कौन आराम कर रहे हैं, ये तो मगर मच्छ है, हवा में हमें कबुतर और मैना दिखाई दे रहे हैं, कुट्टा और बिल्ली, ये तो सामानेता आपने देखे ही होंगे कुट्जीव जो होते हैं, वो इतने सुक्षम होते हैं, जो हमें सामाने आखों से दिखाई नहीं देते, जैसे कि अमीबा, युगलेना, इनके बारे में तो आपने पढ़ाई होगा, और कुट्जीव इतने विशाल, अरिवाप्रे, ये देखो, इतना बड़ा गजराज, ह बरगत का पेड़ आपने देखा है, कितना विशाल होता है, और आपके चारो तरफ फैलियू ये घास, कितनी छोटी होती है, कुछ पौधे जो होते हैं, वो पानी में उखते हैं, और कुछ रेगिस्तान में, कुछ पौधे भूमी के नीचे उखते हैं, तो कुछ भूमी के इस प्रकार हमने देखा कि पौधे और हमारे पेड पौधे जीव जन्थों में कितने विवित्ता पाई जाती है आज हम जीवों में पाई जाने वाली विवित्ता और वर्गी करन्ट पर चर्चा करेंगे पौधों और जन्थों के सम्य gjort कर्यnde का आधहार क्या-क्या होता है इ इतना आसान कैसे हो सका इन सभी बातों की चर्चा आईए हम इसे ध्यान करते हैं बच्चों हमारे आसपास विभिन प्रकार के पेड़ पौधे और जीव जनतू हम देखते हैं अरे देखिए ये पानी में कौन तैर रहा है मचली और कच्वे और वो जमीन पर कौन दौर लगा जानते हैं रेगिस्तानी पौधा क्रेक्टिस जली पौधे कमल और जलकुंभी ये हम सब जानते ही हैं और जमीन पर पाए जाने वाले ये नीन आम जाम के पौधे हम हमेशा ही देखते हैं सोचिए हमारे आसपास इतने विभिन प्रकार के ये पेड़ पौधे और जीव जन जीव जन्तु सजीव हैं क्योंकि ये सांस ले सकते हैं ये पेड़ पौधे और जीव जन्तु अपने ही समान संतानों को जन्व भी देते हैं आम के पेड से आम का पेड बनता है और कच्वे से कच्वे का बच्चा पैदा होता है इन समानताओं के अलावा क्या इनमें विव नताय भी पाई जाती हैं ये हरे पेड़ पौधे इनकी पत्तियों में उपस्तित क्लोरोफिल के कारण सूरे की प्रकाश की उपस्तती में प्रकास अंसलेशन की क्रिया कर सकते हैं लेकिन ये जीव जन्तु प्रकास अंसलेशन की क्रिया नहीं करते और अपने भोजन के लिए इन पेड़ पौधों पर निर्भर करते हैं तो देखा आपने हमारे आसपास जितने भी प्रकार के पेड़ पौधे और जीव जन्तु पाए जाते हैं उनमें समानताई भी पाए जाती हैं और विभिन्नताई भी पाए जाती हैं यही विभिन्नता जै विविद्धता कहलाती ह तो आईए इस जय विविदता और वर्गी करण को हम जानने का प्रयास करें। बच्चों, हमारे आसपास विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधे और जीव जन्तू पाए जाते हैं। इन पेड़ पौधे और जीव जन्तूओं में समानता के साथ साथ विविन्नता भी पाई जाती है। इस विविन्नता को ही जय विविदता कहा जाता है। हम सभी जानते हैं कि इन पेड़ पौधे और जियो जन्तुओं को उनके समान लक्षणों के अधार पर और विभिन लक्षणों के अधार पर अलग-अलग सम्हों में बाटा जाता है पेड़ पौधों को पौधों के सम्हूं में रखा गया है और जन्तूओं के सम्हूं को जन्तूओं के सम्हूं में रखा गया है अब इस बड़े सम्हूं को पुना समान लक्षणों के अधार पर छोटे छोटे सम्हूं में बाटा गया है इन पेड़ पौधों को उनके सभी सदस्यों में पाए जाने वाले समान लक्षणों के अधार पर छोटे समुओं जैसे नीम के पेड़ों का समुओं, जाम के पेड़ों का समुओं, आम के पेड़ों का समुओं, धतूरे के पौधों का समुओं में बाटा जा सकता है ठीक इसी प्रकार जीवों के бड़े समों को उनमें पाये जाने वाले सदस्यों में समान लक्षणों के अधार पर छोटे छोटे समों जैसे बिल्लीयों का समों, कुट्टों का समों और मनुष्य के समों में बाटा जा सकता है इन चोटे समुहों के सभी सदस्यों में अधिकांश लक्षन समान होते हैं इन समान लक्षनों को इस समुहों का विशेश लक्षन कहा जा सकता है इस विशेश लक्षन के अधार पर इस समुहों को जाती की संग्या दी जा सकती है चलिए इस बात को एक उधारन से समझते हैं मनुश्यों का समू इस समू में जितने भी मनुश्य हैं वो सभी समान लक्षन प्रदर्शित करते हैं अब वो समान लक्षन क्या है? सुविक्सित मस्तिस्क और तवचा पर पाए जाने वाले कम घने बाल ये दो समान लक्षन मनुश्य जाती के सभी मनुश्यों में पाए जाएंगे चाहे वो विश्व के किसी भी देश के रहने वाले हों या किसी भी देश के राज्य के रहने वाले हों तो क्या एक जाती के सभी सदस्यों में समान लक्षन ही पाए जाते हैं? इस चित्र को देखिए, यहां इन दोनों मनुश्यों में विभिनता भी दिख रही है, एक मनुश्य का रंग काला है, दूसरे मनुश्य का रंग गुरा है, एक मनुश्य के बाल गुंगरालू है और दूसरे के सीधे है, याने इन में समान लक्षणों के साथ साथ विभिन लक पाई जा रही है तो क्या एक ही जाती के सभी सदस्यों में समान लक्षण ही पाए जाते हैं या उनमें विविन्नता भी पाई जाती है आईए इसको एक क्रिया कलाप के माध्यम से समझते हैं बच्चों हमें अपने आसपस बहुत से जीव दिखाई देते हैं इन जीवों में बहुत सी समानताएं और असमानताएं भी होती हैं इन समानताओं के अधार पर ही हम उन्हें समुहों में बाटते हैं जैसे कि मानव का समुह, जीव जन्तों का समुह, पेड़ पौधों का समुह, इन बड़े समुहों को हम और भी छोटे समुहों में बाट सकते हैं जैसे कि जानवरों के समू में घोडे का समू, बिल्ली का समू, शेर का समू और इसी प्रकार आप पेड़ पौधों में नीम के पेड़ का समू, आपके पसंदीदा फल आम के पेड़ का समू, इन समू में आप उन्हें किस तरह से बाठते हैं, उनमें पाए जाने वाले विशिश लक् इस क्रिया कलाप के लिए हमने दो एक समान दिखने वाले पॉधे लिए इंदोनों पॉधों की तुलना हम कुछ बिंदों पर करेंगे जैसे कि इन दोनों 1944 के तनेकी लंबाई पत्टियों की संख्या पत्टियों के आकार वा कृतिता हो रंग पत्त्यों के किनारे और शीरवि पहले पौधे की तने की लंबाई नाप लेते हैं, ये देख सकते हैं आप कि हमें तने की लंबाई 26 cm प्राप्त हुई है, ठीके, तो आईए हमें इसे नोट कर लेते हैं, पौधे एक में हमें तने की लंबाई 26 cm प्राप्त हुई है, इसी प्रकार हमें दूसरे पौधे की तने की लंबाई भी नापनी होगी, दूसरे पौधे की तने की लंबाई हम ले लेते हैं, ये देखिए, इसके तने की लंबाई हमें 24 cm प्राप्त हुई है, इसे भी हम, नोट कर लेते हैं, 24 cm, चलिए, अब हम दूसरे लक्षन पे चलते हैं, पत्तियों की संख्या, बच्चों, तो चलो, हम अब दोनों पौधों की पत्तियों की संख्या गिन लेते हैं, पत्तियों की संख्या आप पहले ही देख सकते हैं, कि इस पौधे में हमें पत्तियों पत्त आप हम दूसरे पौधे में पत्तियों को गिन लेते हैं 37 इसका मतलब हमें दोनों पौधों में पत्तियों की संख्या अलग-अलग प्राप्त हुई है इसे भी हम नोट कर लेते हैं हमें पौधे एक में कित्ती मिली थी पत्तियों की संख्या 26 और दूसरे पौधे में हमें पत्तियों की संख्या मिली है छोटा है और इसमें कुछ पत्तियां ऐसी हैं जिनके आकार बढ़े हैं कुछ पत्तियों के आकार इसमें भी छोटे हैं और इसमें भी छोटे हैं क्योंकि ये पत्तियां भी और बढ़ने वाली हैं इसी प्रकार अगर हम इनके आकरिती की बात करें तो इनके आकरिती हमें समान दिखाई दे रही है आप देख सकते हैं देखिए इनकी आकरिती आपको एक जैसी दिखाई दे रही होगी ठीके बच्चों इसके बाद हम अगर पत्यों के रंग की बात करें तो पत्यों का रंग कहीं हमें ज्यादा हरा दिखाई दे रहा है तो कहीं पर कम हरा दिखाई दे र कहीं कमहरा दिखाई दे रहा है इसका कारण पढ़ने वाले सूरे के प्रकाश का कारण होता है जब सूरे का प्रकाश सामने से आपको जिन पत्यों पर पढ़ता है उनका रंग अलग और जिसमें सूरे का प्रकाश कम पढ़ता है उसमें पौधों के पत्ति का रंग अलग हो ज आप देख रहे हैं बिल्कुल समान है तो हमें दोनों पौधों में पत्यों के किनारे समान दिखाई दे रहे हैं इसके बाद अगर हम बात करें इसके अगले लक्षन की ओर जो की कहलाता है शिरा विन्यास तो देखिए पौधे का शिरा विन्यास मुख्य शिरा आपको दिखा शिराविन्यास देखते हैं यहां भी आपको मुख्य शिरा दिखाई दे रही है जिसके चारों तरफ जाल रूप में शिराएं हैं अर्थात हमें दोनों पौधों का शिराविन्यास समान प्राप्त हुआ बच्चों इस प्रकार हमने पाया कि एक समान दिखने वाले दो परिवर्तन था पत्यों के आकार वो भी परिवर्तित थे कुछ चोटे और कुछ बड़े थे परन्तु इनके आकरिती समान थी पत्यों के रंग कुछ हलके हरे कुछ गहरे रंग के थे और कुछ पीलापन लिये हुए थे पत्यों के किनारे समान थे और उनके शिराविन्यास समान थे तो इस प्रकार एक समान दिखने वाले पौधे बी कुछ विशिश लक्षणों में समान होते हैं परन्तु उनके कुछ लक्षण असमान भी होते हैं क्रिया कलाप एक में हमने देखा कि एक ही जाती के दो पौधे जिनमें बहुत सारी समानताईं भी थी और कुछ चलिए आईए एक और क्रिया कलाब करते हैं और इस जय विविदिता को और बहतर तरीके से समझते हैं क्लाब 2 मनुष्यों का अवलोकन इस क्लाब में हम मनुष्य के विभिन शारिक लक्षण का अवलोकन करेंगे आज स्कूल चाना है, साइन्स प्राक्टिकल है? हाँ, आज चाना है अरे वाब अच्छो, क्या कर रहे हैं आप लोग? क्रिश्नी बेशेती बात कर रहे थे अच्छा, तो सबसे पहले मुझे अपने नाम बताओ आप लोग, आपका नाम क्या है? मेरा नाम नियती है, तुमारा? मेरा नाम चीनू है, मेरा नाम चिक्की है, आदेती है ओके, अरे वाब, चलो, आज हम लोग, आप सभी के वजन, लंबाई, आपकी हतेली की लंबाई, चोड़ाई, अंगुठे के निशान, इन सब का मापन करते हैं इसके लिए, आप लोगों को मैं केक एक पेज, पैन देती जा रही हूँ, इसमें आप लोगों को करना क्या है? जब हम आपकी लंबाई और वजन आदी का मापन करेंगे, तो आप इन में उसे क्या करेंगे? लेकिन नोट करेंगे, ठीक है, चले, तो चले, तो बच्चों चलो, पहले हम शुरुआत करते हैं बजन के मापन से, ठीक है? आप लोगों के पास pages है, pages में अपने अपने नाम लिख लीजे, और जैसे ही हम वजन का मापन आपका लेते जाएंगे, उसे उसमें नोट करते जाना, तो चीनू, पहले आप से शुरुआत करें, चले, आईए, तो चीनू का वजन आया है, 45.8 kg, ठीक है, आदी, आप आजा आदी का वजन है, 54 kg, चलिए चिकी, और चिकी का वजन है, 54 kg, अब बारी आती है नियती की, चलो चलो चलो, अब इसका भी वजन बेखेंगे, नियती का वजन है, 40.4 kg, चलिए, सब ने अपने वजन मापन कर लिया, नोट कर लिया उसे, तो चलो बच्चो, अब तुम्हारी लंबाईयों का मापन करते हैं, ठीक है, देखो, इसके लिए हमने यहाँ एक स्केल बनाई हुई है, 3 फिट, 4 फिट, और 4 फिट 6 इंज से लेकर, 5 फिट 6 इंज दर, ठीक है, इ ठीक से खड़े हो चिनो, चलो, खटो तू, चीनो की लंबाईय आई है, 4 फुट, 10 इंज, चलो आदी, अब तुम्हारी बारी, यह तो मुझसे भी लंबाईयों, चलो, आदी की लंबाईय है, 5 फुट, 4 इंज, नेक्स बारी आती है, चीकी की, चलो चीकी, तो चीकी की लंबाईय मिल रही है, हमें, 5 फुट, 1 इंज, और लास्ट में, निर्टी, कम ओन, चीकी की लंबाईय भी उतनी ही आ रही है, चलो देखते हैं, चीकी की लंबाईय भी है, 5 फुट, 1 इंज, तो चलो बच्चो, अब हम, तुम सभी की हथेलियों की लंबाईय और उसकी चौड़ाई नापते हैं, ठीके, तो चलो चीनू, पहले अपना हाथ सामने लाओ, चीनू की लंबाई, हथेली की लंबाईय है, 16 सेंटिमीटर, और इसकी चौड़ाई हथेली की है, 7 सेंटिमीटर, ठीके, अच्छा चलो तुमारी तरजनी उंगली भी नाप लेते हैं, ये है, 6 सेंटिमीटर, चलो नोट कर लो चिन्हा, आदी, आप अपना हाथ सामने लाए आदी की हथेली तो बहुत लंबी है भाई, ये है, 18 सेंटिमीटर, और इसकी चौड़ाई देखें, ये है, 8 सेंटिमीटर, तुमारी तरजनी उंगली, ये है, 7 सेंटिमीटर, चलो चिकी, तुमाजो, चिकी की हथेली की लंबाई है, 15.5 सेंटिमीटर, और इसकी चौड़ाई हथेली की है, 6.5 सेंटिमीटर, लाओ, तुमारी तरजनी उंगली भी माप लें, ये है, 6 सेंटिमीटर, चलो, नियती, तुमारी बारी, नियती की हथेली की लंबाई, 16 सेंटिमीटर है, और इसकी चौड़ाई, 7.7 सेंटिमीटर, इसके बाद इसकी तरजनी उंगली नाप लें जाए, ये है, 7 सेंटिमीटर, सभी अपने अपने हथेली की लंबाई चौड़ाई और तरजनी उंगली की लंबाई नोट कर लो, बच्चों आप लोगों को पता है, हम सभी के हाथों के अंगुठे के निशान अलग-अलग होते हैं, अच्छा, ऐसा भी होता है, कि हम सब के हाथों के अंगुठों के जान तिख लें, चलो चीणू, तुम से शिदवात करते हैं, यहां से अंगुठा, हाँ, लगाओ, बेरी गुड, चलो आदी, बेरी गुड, चलो चीपी, अब तुम्हारी बारी, बेरी नाइस, चलो नेती, तुम सभी के अंगूठे के निशान अलग-अलग हैं चिक्की तेरा दिखा मैं हम दुनों के तो एक जैसा ही है बेटा इसे पहले लेंज से बारी किसी देखना होता है तभी हम इसका अंतर समझ पाते हैं चिक्की और चिनू की तरह जितने भी मनुश्य हैं उनके अंगूठे के निशान अलग-अलग होते हैं तो इस क्रिया कलाप से हमने यह देखा कि एक ही जाती के सदस्यों में समानता के साथ साथ अंतर भी पाये जाते हैं इन ही अंतर को हम विभनताय कहते हैं इन विभनताओं के कारण ही हम एक ही जाती के सदस्यों को व्यक्तिगत इस्तर पर पहचान पाते हैं तो देखा आपने क्रिया कलाप एक और क्रिया कलाप दो दोनों ही क्रिया कलापों से हमने ये जाना कि किसी भी एक जाती के सभी सदस्यों में अधिकांश लक्षन समान होते हैं और उनमें कुछ असमान लक्षन याने विभनताएं भी पाई जाती हैं इन ही विभनताओं को ही हम जय विविद्धा कहते हैं ये विबिन्नताई ही उस जाती के सदस्यों की विशेश लक्षन होते हैं और उस जाती के सदस्यों की वेक्तिगत पहचान भी होती है किसी भी छेत्र विशेश में पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधे और जिवजन्तों में समानता के अलावा विभिन्नता का पाया जाना ही जैव विविद्धा है इसी जय विविदता को अधार बना कर किसी विशेश जाती के सदस्य के बारे में अध्यन किया जा सकता है और उनको और भी छोटे छोटे समुव में बाटा जा सकता है तो आईए अब एक और क्रिया कलाप के माध्यम से समझते हैं कि इतने सारे जियो जन्तु जिसमें इतनी सारी विविदता पाई जा रही है उनको किस तह से छोटे-छोटे समुहों में बाट कर उनका वर्गी करण किया जा सकता है और उनके बारे में गहन जानकारी इखटा की जा सकती है बच्चों आप अपने आसपास बहुत सी वस्तुएं देखते हैं इन वस्तुओं का उपयोग हम अपने दैनिक जीवन में भी करते हैं इन वस्तुओं का उपयोग करने के लिए इन पर चर्चा करने के लिए और इनका अध्यन करने के लिए हम इनके समुह बनाते इन वस्तों का समूव बनाने के लिए उनमें समान गुण को देखा जाता है उनके समान गुणों के आधार पर ही हम उनका समूव बना पाते हैं या समूवी करण कर पाते हैं हमारे पास यहां कुछ वस्तों हैं जैसे कि लकडी की ये स्केल, रबर की गेंद, प्लास्टिक की स्केल, काज का टुकडा, लेंस, परक्नली, चोटी सी ये स्वी, पैन, लकडी का गुटका, प्लास्टिक का सामान, रस्सी, लकडी का ये बैट, समतल दरपड और पुस्तक, इन वस्तों का समूव बनाने के लिए हमें इन वस्तों में उपस्तित किसी समान गुण को देखना होगा, इसके समूव करन के लिए हम एक सार्णी का निर्मान कर सकते हैं, जैसे कि हमने यहाँ एक सार्णी बना रखी है, देखिए समूव का नाम और समूव में आने वाली वस्तों हैं, हमें समूव का नाम देखने के लिए कोई एक विशिष्ट गुण या आधार लेना होगा, जिसके आधार पर हम इन वस्तों को वर्गिकरित कर पाएं, जैसे कि पहला हम ले लेते हैं लकडी की बनी वस्तों, लकडी की बनी वस्तों में, लकडी की ये स्केल है हमारे पास, लकडी का गुटका और लकडी का ये बैट, साथ ही साथ हमारे पास ये पुस्तक भी है, बच्चों ये पुस्तक भी लकडी की ही बनी हुई है, तो आईए इसकी हम साणी में प्रविश्टी कर लें, हमारे पास समु का हमारा नाम है लकडी की बनी वस्तुएं सबसे पहले हमने लिया था लकडी की स्केल उसके पाद लकडी का गुटका पुस्तक और लकडी का बैट तो चलिए बच्चो अब हम इसी प्रकार ये वस्तुएं जिस सामगरी से बनी हुई है उसको आधार लेकर काज की बनी वस्तुएं में हमारे पास है काज का टुकडा लेन्स अ कि परक्छनली कं ले तो और ये साथ ही साथ हमारे पास है समतल दरपड़न हम इन्हें इस तरफ रखते जा रहे हैं तो हमारे पासुसरा समूज जो है वो है कांच की बनी वस्तुएं इसे भी हम प्रविष्टी में ले ले अपनी कांच का एक टुकड़ा लेंस, समतल दरपण एवां परक्नली इसी प्रकार आगे बढ़ते हुए यदि हम एक और सम्मू का निधारण करना चाहते हैं तो वो हो सकता है प्लास्टिक की बनी वस्तुएं प्लास्टिक की बनी वस्तुएं में प्लास्टिक की ये स्केल हमारे पास है प्लास्टिक का सामान और प्लास्टिक की ये पेन तीसरा सम्मू है हमारा प्लास्टिक की बनी वस्तुएं प्लास्टिक का स्केल प्लास्टिक से बना सामान एवं पेन अब देखे बच्चे हमारे पास ये तीन सामान ये जो तीन वस्तुएं हैं ये रह गई हैं जो की हमारे दारा बनाए हुए किसी भी समूह में शामिल नहीं की जा सकी हैं इन वस्तुों में हमें कोई भी समान गोण दिखाई नहीं दे रहा है तो इनके लिए हम किस प्रकार के समूं का निर्मान कर सकते हैं हम कह सकते हैं कि ऐसी वस्तुओं जो ना काच की बनी है ना लक्डी की और ना ही प्लाष्टिक की इस समू में हम इन तीनों वस्तूओं को शामिल कर सकते हैं तो इस प्रकार हमारा अगला समू का नाम होगा ऐसी वस्तूओं का समू जो ना प्लास्टिक की बनी है ना कांच की और ना ही लकड़ी की इसमें शामिल हो जाएंगी रबर की हमारी गेंद, रसी और सुई लकड़ी की वस्तुएं, काच की वस्तु, प्लास्टिक की वस्तुएं और ये अलग वस्तुएं बच्चों, इन वस्तुओं का वर्गी करण आप इन में उपस्तित अन्य गुणों के अधार पर भी कर सकते हैं जैसे की इन में से प्रयोक शाला में उप्योग आने वाली वस्तुएं परक्नली, समतलदरपन और ये लेंस यदि हम कहें आपके द्वारा खेले जाने वाली वस्तुओं का उप्योग हम करें किनका उप्योग करते हैं हम बैट का और बॉल का इस प्रकार विभिन वस्तुओं में अलग अलग गुणों के आधार पर हम उनका वर्गी करण कर सकते हैं वस्तों के अवस्था के अधार पर जैसे कि गैस अवस्था ठोस अवस्था द्रव अवस्था वस्तों के उपयोगिता के अधार पर उनका वर्गी करण किया जा सकता है वस्तों का जिन से उनका निर्मान हुआ है उसके अधार पर आप उनका वर्गी करण कर सकते हैं जैसे कि भी हमने किया तो इस प्रकार वर्गी करन के लिए वस्तों के अलग-अलग गुणों का अधार लिया जाता है